नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Grand Jyotish Secrets. कुंभ राशि वायु तत्व की तीसरी राशि है और कुंभ राशि का मालिक स्वयं शनिदेव हैं। और ऐसा भी कह सकते हैं कि शनि के आपके जीवन में रोल कुछ ज़्यादा ही होता है। कुंभ राशि वालों का जीवन शनि के ऊपर ही निर्भर करता है। और साथ ही ऐसा अक्सर देखा गया है कि इनकी किस्मत ही इनको ऐसी जगह ले जाती है जहां ये जनता को सीधी तरह प्रभावित प्रभावित करते हैं, लेकिन थोड़े लापरवाह भी होते हैं। कभी-कभी इसी लापरवाही के चक्कर में हाथ आया मौका भी गवा देते हैं। वैसे अमूमन ऐसा है कि 30 वर्ष के बाद आपको सफलता मिल ही जाती है। आपको आज हम बताएंगे कि कौन से धातु का छल्ला पहने, लेकिन उसके पहले आप ये जान लें कि आपके शिव जी की उपासना आपको जरूर करनी चाहिए। उन्हें जल अर्पित करें, इससे आपका स्वास्थ्य उत्तम बना रहेगा और लापरवाही से भी आपका बचाव होगा, क्योंकि यहाँ पर शिव जी आपकी रक्षा करेंगे। आपको सलाह लेकर शनि का रत्न जरूर धारण करना चाहिए, आपको सूट करेगा, लेकिन सलाह लेकर, इस बात का ध्यान रखिएगा। बिना कुंडली दिखाए नहीं पहने रत्न तो अच्छा होगा। देखिए, शनि का यंत्र आपके लिए पहनना सबसे ज़्यादा अच्छा होगा। वर्गाकार आकार में शनि का यंत्र होगा। चांदी लोहा मिलाकर बना हुआ अंक वाला यंत्र काले धागे में गले में पहने। आपको सोना चांदी के दुकान में जो ब्रांड वाला होता है ना दुकान, वहाँ मिल जाएगा। और शनिवार की शाम में गंगा जल से धोकर इसे धूप दीप दिखाइए और फिर पहन ले। इससे क्या होगा, आपके वैवाहिक जीवन की मुश्किलें दूर होगी और आर्थिक मुश्किलें भी दूर होगी। अब हम आपको इस यंत्र के बारे में विस्तार से बता दें। देखिए, चांदी और लोहा दोनों मिलकर बनाया जाएगा और एकदम से स्क्वायर होगा ये यंत्र। और इसमें लॉकेट के आकार का आप बनवा लीजिए एक कड़ी, इसको आपको धारण करना है, चाहे तो अंगूठी में भी धारण कर सकते हैं। और इसमें कोई आकृति चित्र नहीं बनी होगी, अंक लिखा होगा शनि का अंक। ये आपको मिल जाएगा, जो भी स्टोन वगैरह रखते हैं ना, वहाँ पे यंत्र मिलता है, आपको आराम से मिल जाएगा। आप धारण कीजिए, आपको लाभ होगा। देखिए, कुंभ वालों के जीवन में वैसे तो चिंताएं बहुत तरह की होती है और कुंभ राशि वालों को काला रंग बिल्कुल भी सूट नहीं करता है। अगर आप काले रंग का ज़्यादा प्रयोग करेंगे तो मन में तमाम तरह के विचार, चिंताएं फ्लो करते रहेंगे और इसलिए आप ज़्यादा इस्तेमाल करने से काल्पनिक भी हो जाएंगे या फिर नशा करने लगेंगे, अवसाद की समस्या हो जाएगी, परेशान करेगी। इसलिए डार्क ब्लैक बिल्कुल भी ना पहने। आप ग्रे, स्लेटी, हल्का काला पहन सकते हैं, आपको सूट करेगा, पर डार्क ब्लैक से परहेज करें।
देखिए, आपकी एक समस्या ये भी है कि आप सबसे ज़्यादा क्या होता है ना कि ज़रूरत से ज़्यादा दूसरों का आप प्रॉब्लम सॉल्व करते हैं, हालांकि आपको मज़ा आता है, लेकिन ये आपके लिए सज़ा भी बन जाता है। अक्सर लोग आपको इस्तेमाल करके साइड कर देते हैं और आप वहीं के वहीं रह जाते हैं। धन का नुकसान आपके अपने ही आपको सबसे ज़्यादा देते हैं। तो यहाँ पर आपको संभल के रहना होगा। कोई दोस्त बनकर कहीं पीठ में छुरा न भोग दे, इस बात का भी ध्यान रखना होगा। तो चलिए आपको बता दें कि कुंभ राशि वालों, मन और भावनाओं का उतार चढ़ाव और आलस्य आपकी सबसे बड़ी समस्या है और इनसे बचने के लिए आपको लोहे का छल्ला अपने बाएं हाथ की मिडिल फिंगर यानी मध्यमा उंगली में शनिवार की शाम में धारण करना चाहिए और तांबा भूल कर भी धारण ना करें, इस बात का ध्यान रखिए। इससे क्या होगा ना, आप आपकी मन की समस्याएं, भावनाओं की समस्याएं जो आपको परेशान करती है, इसी कारण से आप चीज़ों को बीच में ही छोड़ देते हैं। तो ये चीज़ें आपके साथ इसे धारण करने से नहीं होगा और आप एकदम से मजबूत बने रहेंगे। हर हर महादेव।